जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि हमारे जीवन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी आवश्यकता होती है। जैसे कि हमारा जो आध्यात्मिक जीवन है उसमें भी हमें बहुत सारी वस्तुओं की आवश्यकता होती है। जैसे कि हम कोई पूजा पाठ करते हैं, उस समय पर हमें विभिन्न सामग्रियों की आवश्यकता पड़ती है। जैसे कि हमें एक दीपक की आवश्यकता पड़ती है, एक जपमाला की आवश्यकता पड़ती है, साथ ही हमें भगवान के चित्र की आवश्यकता पड़ती है, धूप की आवश्यकता पड़ती है, भोग की आवश्यकता पड़ती है। उसी प्रकार से जब इन सभी चीज़ों का होना आवश्यक है, उसी प्रकार से हमें जप करने के लिए, पूजा करने के लिए एक आसन का होना बहुत ही आवश्यक होता है और आसन पर बैठकर ही हमें पूजा करनी चाहिए। बिना आसन के एक गृहस्थ व्यक्ति पूजा नहीं की कर सकता। और उसका कारण ये है क्योंकि आसन हमारे जीवन का या हमारी आध्यात्मिक जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग होता है। जब हम पूजा करते हैं सबसे पहले हम अपना आसन ढूंढते हैं, तो आसन पर एक गृहस्थ व्यक्ति पूजा करता है, लेकिन जो शमशान में पूजा की जाती है उसमें हमें किसी भी आसन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो इसलिए आसन का होना बहुत ज़रूरी होता है। और जब भी हम सकाम भाव से पूजा करते हैं, सकाम का अर्थ होता है यानी किसी उद्देश्य से पूजा करते हैं, अपनी मनोकामना हेतु पूजा करते हैं, क्योंकि गृहस्थ व्यक्ति जब भी कोई पूजा करता है हमेशा मनोकामना हेतु ही वो पूजा करता है और अप, अपनी जो गृहस्थ जीवन की जो परेशानियां हैं उनको दूर करने के लिए वो भगवान से इच्छा रखता है, मनोकामना रखता है कि वो उसको पूर्ण करे। तो ऐसी परिस्थिति में हमें आसन की आवश्यकता होती है। लेकिन अगर आप निष्काम भाव से पूजा करते हैं, यानी आपका कोई उद्देश्य नहीं है, केवल आप ईश्वर प्राप्ति के लिए पूजा कर रहे हैं, तब तो आपको शायद आसन की आवश्यकता ना पड़े। लेकिन जब आप उद्देश्य से पूजा करते हैं तब आपके लिए आसन बहुत ज़रूरी होता है। देखिए, जब हम आसन का प्रयोग करते हैं, क्योंकि ईश्वर को भी आसन दिया जाता है, ईश्वर को आसन पर ही बिठाया जाता है, अपने इष्ट को, अपने देवी देवताओं को हम आसन पर बिठाते हैं। तो जो आसन हम देवताओं को बिठाने के लिए प्रयोग करते हैं उनको दर्भा आसन कहा जाता है। लेकिन साधक जिस पर बैठता है, एक तपस्वी जिस पर बैठता है, उसको हम आसन कहते हैं। तो आसन का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप आसन पर बैठकर पूजा करते हैं तो जो आपकी ऊर्जा है वो धरती में समाहित नहीं होती। हमें कभी भी ज़मीन पर यानी भूमि पर बैठकर कोई भी पूजा नहीं करनी चाहिए। अगर हम भूमि पर बैठकर, पृथ्वी पर बैठकर पूजा करते हैं तो जो हमारी पूजा का फल होता है वो भूमि में चला जाता है, यानी हमें कोई भी फल प्राप्त नहीं होता। और पुराणों में लिखा हुआ है पूजा पाठ और तपस्या, साधना और कर्मकांड अगर हम भूमि पर बैठकर करते हैं तो इससे हमें दुख मिलता है।
तो इसलिए मित्रों, कभी भी भूमि पर बैठकर हमें पूजा नहीं करनी चाहिए। इसी प्रकार से अगर हम पत्थर पर बैठकर पूजा करते हैं तो हमें रोग लगते हैं, इसलिए पत्थर पर बैठकर भी कभी पूजा नहीं करनी चाहिए। अगर हम पत्तों पर बैठकर पूजा करते हैं तो हम भ्रमित हो जाते हैं। अगर हम लकड़ी के पट्टे पर बैठकर पूजा करते हैं तो हमें दुर्भाग्य की प्राप्ति होती है। अगर हम घास फूस पर बैठकर पूजा करते हैं तो हमें अपयश की प्राप्ति होती है। कुश का जो आसन होता है, यानी कुश जिसको बोला जाता है, अगर हम उस आसन पर बैठते हैं तो वो सर्वोत्तम माना जाता है। लेकिन कुश के आसन पर बैठने के लिए हमें शुद्ध और पवित्र होना बहुत ही आवश्यक होता है। जैसे कि श्राद्ध पक्ष में अगर हम श्राद्ध करते हैं तो उस समय पर हम अपने पितरों के लिए कुश का आसन प्रयोग करते हैं, यानी उनको बिठाने के लिए हम कुश के आसन का प्रयोग करते हैं, क्योंकि कुश सबसे ही कहते हैं शुद्ध वस्तु अगर होती है और सबसे शुद्ध आसन जो होता है वो कुश का होता है। लेकिन कुश का आसन ऐसा होता है जिस पर गृहस्थी व्यक्ति ज़्यादा नहीं बैठ पाते। अगर हम बांस के आसन पर बैठते हैं तो हमें दरिद्रता आती है और उसमें हमें पूजा नहीं लगती है, कोई भी पूजा का प्रभाव हमें नहीं मिलता है, उल्टा हमें हानि होती है। और अगर हम बिना आसन के कोई भी पूजा साधना करते हैं या तपस्या करते हैं या सिद्धि करते हैं तो हमें सिद्धि प्राप्त नहीं होती है। तो मित्रों देखिए कितना बड़ा महत्व है हमारे जीवन में आसन का। तो आसन का प्रयोग हमें ज़रूर करना चाहिए किसी भी पूजा को करने से पहले। साथ ही हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि जो आसन हम प्रयोग करते हैं वो हमारा अलग होना चाहिए। मतलब हमारे परिवार के जितने भी सदस्य हैं और सभी पूजा करते हैं तो सबका अलग-अलग आसन होना चाहिए। और कभी भी कोई भी व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति का आसन ना प्रयोग करे, ना ही उसको कोशिश करे छुए बिना। अपना आसन अपना अलग-अलग रखें और जब पूजा करें तब अपना ही आसन उठा करके उस पर बैठकर पूजा करें। आप सभी जानते हैं हमारा जो पुराना समय था उस समय पर आसन के लिए जो चर्म का प्रयोग किया जाता है था, यानी खाल का प्रयोग किया जाता था। हमारे ऋषि मुनि जो आसन का प्रयोग करते थे वो हिरन की खाल का आसन का प्रयोग करते थे, बाघ की खाल का आसन का प्रयोग करते थे। लेकिन वो पुराना समय था, अब वो समय नहीं रहा तो हम सामान्य आसन का ही प्रयोग करते हैं। अगर हम आसन का प्रयोग करते हैं तो हमें जल्दी सिद्धि मिलती है, यानी जो हमारा मंत्र है, जो भी पूजा साधना है वो बहुत जल्दी सिद्ध हो जाती है। और अगर आपको आसन अपने गुरु के द्वारा अभिमंत्रित आसन प्राप्त होता है, जैसे आपके गुरु होते हैं, कुछ गुरु ऐसे होते हैं जो अपने शिष्यों को आसन देते हैं और अपने शिष्यों को माला प्रदान करते हैं, तो गुरु के द्वारा अगर आपको अभिमंत्रित आसन मिलता है, अभिमंत्रित माला मिलती है, तो ये अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात होती है। उससे अगर आप प्रयोग करते हैं तो आपको अपनी पूजा का पूर्ण फल प्राप्त होता है। आपको जो भी मंत्र जाप आप कर रहे होते हैं उसमें आपको बहुत जल्दी ही सिद्धि मिलती है, बहुत शीघ्रता ही से आप सिद्धि को प्राप्त कर पाते हैं। तो मित्रों इतना बड़ा जो भूमिका है वो आसन की है हमारी पूजा में, हमारी दैनिक पूजा में भी, हमारी तपस्या में भी, हमारी साधना में भी और हमारे कर्मकांड में भी। अगर आप ज्योतिष हैं, पंडिताई का कार्य करते हैं, तब भी आपके लिए आसन बहुत आवश्यक है। इसलिए किसी भी आध्यात्मिक कार्य को करने के लिए आसन की आवश्यकता पड़ती ही है। और अगर हम स्त्री की बात करें तो स्त्रियों को कभी भी कुश के आसन का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुश का आसन केवल पुरुषों के लिए होता है। अगर स्त्रियां उस पर बैठती हैं तो उनको दोष लगता है और उनको अपनी पूजा का कोई भी फल प्राप्त नहीं होता है। इसलिए कभी भी स्त्री को कुश के आसन पर नहीं बैठना चाहिए। मित्रों, अगर आप आसन का प्रयोग नहीं करते हैं, जैसा कि आप सफ़र में जा रहे हैं या कहीं ऐसे कुछ व्यक्ति होते हैं जो सफ़र पर जा रहे होते हैं, यात्रा पर जा रहे होते हैं और वो पूजा करते हैं, यानी मानसिक पूजा करते हैं, तो क्या तब भी हमें आसन की आवश्यकता होती है? देखिए, मानसिक पूजा में कभी भी हमें आसन की आवश्यकता नहीं होती। जैसे कि आप चलते फिरते जाप करते हैं या कहीं जा रहे होते हैं, यात्रा पर होते हैं, तब जाप कर रहे होते हैं, तो ऐसी परिस्थिति में आपको आसन की आवश्यकता बिल्कुल नहीं होती है। आप बिना आसन के ही चलते फिरते जाप कर सकते हैं, क्योंकि।